ACCA करनी चाहिए या ACCA का डिप्लोमा कर लेना चाहिए सर IFRS में? सर बताओ सर, ये तो बहुत कंफ्यूजन का मुद्दा है सर। सर कोई क्लैरिटी नहीं है सर। सर आप कुछ डायरेक्शन दे पाओगे? क्या ये कंफ्यूजन आपको भी है? अगर है तो चलो आज हम ना ढेर सारी चर्चा करते हैं इस पे, इस पे डिस्कशन करते हैं बेटे, और समझते हैं कि किन बच्चों के लिए ACCA और किन बच्चों के लिए diploma in IFRS बेटर रहेगा और किन सर्कमस्टेंसेस में रहेगा। सबसे पहले हम समझते हैं कि ACCA क्या है और ACCA का Diploma in IFRS क्या है। सबसे पहले समझते हैं बेसिक और फिर आगे चलेंगे एलिजिबिलिटी पे और इसके बेनिफिट्स के ऊपर। सबसे पहली बात सर कि सर ACCA क्या होता है, सर थोड़ा सा ये बता दो। देखो बच्चे, जैसे हमारी चार्टर्ड अकाउंटेंसी होती है इंडिया में, जब आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो आप इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंट हो जाते हैं। ACCA बच्चे चार्टर्ड अकाउंटेंसी है यूके की। आप ACCA qualified करते यूके के चार्टर्ड अकाउंटेंट हो जाते हो, और क्योंकि ACCA को मान्यता, ACCA की रिकग्निशन मोर देन 180 कंट्रीज में है, तो इसे करते ही इफेक्टिवली आप 180 कंट्रीज के चार्टर्ड अकाउंटेंट हो जाते हो, जैसे आप इंडियन सीए बनते हैं। Diploma in IFRS ना इफेक्टिवली जैसा नेम सजेस्ट करता है तो है तो ये एक डिप्लोमा, ये डिग्री नहीं है एक, जैसा ACCA एक डिग्री कोर्स है और प्रोफेशनल कोर्स है, तो Diploma in IFRS एक डिग्री कोर्स तो नहीं है, ये एक diploma course है। और डिप्लोमा है बेटे IFRS में, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स में। देखो बेटे, इंडिया में अगर आप कुछ भी पढ़ते हो अकाउंट्स के अंदर तो आपको पहले, and I am talking about the erstwhile time when I did my CA, आपको इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ने होते थे, जिन्हें अब हम इंड एएस बोलते हैं, बिकॉज अब इंड एएस आ गए हैं। बिल्कुल ठीक है सर, ये बात समझ में आती है सर। जैसे बच्चे इंड एएस इंडिया में एप्लीकेबल हैं, ऐसे international financial reporting standards world wide applicable हैं। बहुत सारी कंट्रीज अब तक IFRS को अडॉप्ट कर चुकी हैं, जिनके अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं हैं, उन्होंने IFRS को अडॉप्ट कर लिया है कि IFRS के हिसाब से फाइनेंशियल्स बनाओ और लोकल कंप्लायंस से मुक्त हो जाओ। तो IFRS बहुत सारी कंट्रीज में उनका लोकल, लोकल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। इसी वजह से IFRS बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज में आपको जगह दिलाता है, आपको जॉब दिलाता है, बिकॉज उन्हें करना ही है, उन्हें तो IFRS से रिलेटेड अकाउंटिंग करनी है, रिपोर्टिंग करनी है, कंप्लायंसेस करनी है, तो उन्हें IFRS जानने वाले और समझने वाले बच्चे भी चाहिए। इसीलिए Diploma in IFRS को क्राफ्ट किया गया है बाय ACCA।
Diploma in IFRS आपको वो एज देता है, वो समझ देता है जो IFRS से रिलेटेड आपको चाहिए, ताकि आप किसी भी कंपनी में IFRS इंप्लीमेंट कर सको, अकाउंटिंग कर सको, रिपोर्टिंग कर सको and so on and so forth. But बच्चे ये सिर्फ IFRS से ही रिलेटेड है और कुछ नहीं है इसमें। अगर हम ACCA से बात करेंगे तो ACCA का स्कोप ज्यादा बड़ा होता है, because ऑफ कोर्स IFRS तो उसमें है ही, उसके अलावा आपको वो performance management, financial management, taxes, audit, strategic business leader and so on so forth, बहुत सारी समझ देता है। बट अगर हम Diploma in IFRS की बात करें तो ये कॉन्सेंट्रेटेड होता है IFRS के ऊपर। ACCA की जो एलिजिबिलिटी होती है बच्चे, वो क्लास टेंथ के बाद ही हो जाती है। हर वो बच्चा जो क्लास टेंथ पास कर चुका है वो ACCA को वहीं शुरू कर सकता है और ACCA की पढ़ाई बिल्कुल टेंथ के बाद ही स्टार्ट कर लेगा, तो वो ग्रेजुएशन तक ACCA qualified भी हो जाता है। बिल्कुल ठीक है सर। तो एलिजिबिलिटी ACCA की effectively class tenth pass out है। ठीक है sir. Sir diploma in IFRS की, Diploma in IFRS की जो एलिजिबिलिटी है बेटे वो है graduation with two years of experience. आपको accounting, reporting, compliance related experience होना चाहिए, जो कि ऑफ कोर्स अकाउंटिंग की फील्ड से रिलेटेड है। In addition to that you have to be a graduate for you to be eligible to really apply and of course give the diploma in IFRS exam. Tenth pass out, eleventh के बच्चे, ट्वेल्थ के बच्चे ACCA कर सकते हैं और of course graduation pass out with two years of experience हमारे Diploma in IFRS कर सकते हैं। मैं अपने सीए वाले बच्चों को बता दूं, जो ca students हैं जो ऑलरेडी ग्रेजुएशन कर चुके होंगे या कर रहे होंगे, अगर वो उसके साथ आर्टिकलशिप करते हैं तो उनकी आर्टिकलशिप भी इस एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट को कवर कर लेती है, तो आपको कोई सेपरेट या स्पेसिफिक एक्सपीरियंस लेने की जरूरत नहीं है। और जो क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं उनके लिए तो वैसे ही बहुत आसान है, बिकॉज वो इफेक्टिवली ग्रेजुएशन से अबव एक प्रोफेशनल कोर्स कर चुके हैं, तो वैसे एलिजिबल हो जाते हैं और आर्टिकलशिप उन्होंने वैसे ही खत्म कर रखी है, तो उनके लिए ये फुल फ्लेजेडली एलिजिबल हो जाते हैं वो लोग कि वो Diploma in IFRS दे सकते हैं। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है सर। ये एलिजिबिलिटी भी क्लियर हो गई सर। तो सर अगर मैं क्लास इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा हूं ना सर, तो सर मुझे DipIFR के बारे में तो सोचना ही नहीं है सर, मुझे Diploma in IFRS तो लेनी ही नहीं है सर, बिकॉज मैं ले ही नहीं सकता हूं सर, मैं एलिजिबल ही नहीं हूं। मैं तो सर ACCA शुरू कर सकता हूं सर, और ACCA शुरू करके आगे बढ़ चलूंगा। बिल्कुल ठीक बच्चे, आपने मन खुश कर दिया, ये चीज बिल्कुल सही बोली आपने, और यही, यही चीज आपको समझनी जरूरी है कि क्लास इलेवेंथ के बाद या क्लास इलेवेंथ से आप ACCA शुरू कर सकते हो। अब कंफ्यूजन आती है बच्चे ग्रेजुएटेड स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास दो साल का एक्सपीरियंस है और वो इस चीज में कंफ्यूज हैं कि वो ACCA करें या Diploma in IFRS करें।
बहुत सारे हमारे स्टूडेंट जो सीए हैं, जो ca qualified कर चुके हैं या सीए फाइनल में, वो भी बहुत बार पूछते हैं बेटे कि सर हमें क्या करना चाहिए, हम किस कोर्स को लें, बिकॉज उन्हें एज चाहिए, उन्हें कुछ एक्स्ट्रा चाहिए, उन्हें मार्केट में उन्हें पता है डिमांड है ifrs की, उन्हें कुछ चाहिए इस तरह का कि सर हम कुछ कर लें जिससे हमारी मार्केटेबिलिटी इंप्रूव हो जाए, हमारे जॉब प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हो जाएं and so on so forth. But sir इन दोनों में से हमें करना क्या चाहिए? देखो बेटे, मैं अपना पर्सनल सजेशन आज आपको दूंगा जो मुझे लगता है आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है अगर आप भी उसी तरह से अपना करियर सोचते हैं जैसा मैं आपको भी समझाने वाला हूं। देखो बेटे, अगर आपने बीकॉम करी हुई है, अगर आप ग्रेजुएट हो या फिर आप सीए के स्टूडेंट हो और सीए कर रहे हो, तो बेटे आपके पास दोनों रास्ते खुले हैं। ऑफ कोर्स आप ACCA भी कर सकते हो, DipIFR भी कर सकते हो, बट बच्चे आपको क्या करना है ना या क्या करना चाहिए ये डिपेंड करता है आपके अल्टीमेट गोल के ऊपर। मैं एग्जाम्पल देता हूं बेटा कि अगर बच्चे आपका गोल है, मान लेते हैं मैं ग्रेजुएटेड स्टूडेंट हूं और मैं एक कंपनी में काम कर रहा हूं, एक्स वाई जी कंपनी में काम कर रहा हूं, और उस कंपनी में ifrs ऑलरेडी है, ifrs से रिलेटेड ऑलरेडी काम होता है। एक चीज हमने और बता देता हूं, you know good that I have not forgotten it, that जो बच्चे इंड एएस है ना, जो इंडियन कंपनीज में होता है, वो भी ना ifrs का ही एक बहुत बड़ा सबसेट है। तो जिन्हें ifrs आता है ना, उन्हें इफेक्टिवली सारे इंड एएस आते हैं, बिकॉज इंड एएस ने इफेक्टिवली बहुत सारा कुछ ifrs से समझा है, सीखा है और बनाया है। तो इफेक्टिवली अगर ifrs, ifrs सीख जाते हो तो आप इंड एएस भी कर सकते हो। अब आते हैं बच्चे उन बच्चों पे जो हम बात कर रहे थे, जो बीकॉम क्वालिफाइड हैं या सीए के स्टूडेंट हैं, जो काम कर रहे हैं किसी सीए फर्म में, किसी कंपनी में। हो सकता है वो इंड एएस या ifrs से रिलेटेड हो, हो सकता है वो ना हो। आपने बच्चे अब ये सोचना है कि आपका अल्टीमेट एम क्या है बेटे। अगर आपका अल्टीमेट एम ये है कि आपने सिर्फ अकाउंटिंग की ही फील्ड में रहना है और कुछ नहीं करना है, अकाउंटिंग या रिपोर्टिंग ही प्राइमरीली करनी है, और ऑफ कोर्स क्योंकि आपने अकाउंटिंग और रिपोर्टिंग की फील्ड में रहना है तो कंपनी कोई भी हो, चाहे वो इंड एएस से रिलेटेड हो या ifrs से रिलेटेड हो, कंपनी कोई भी हो, आपको ifrs तो आना ही चाहिए, बिकॉज इफेक्टिवली आपको वो इंप्लीमेंट करना ही पड़ेगा। तो अगर आपका बच्चे विजन इफेक्टिवली अकाउंटिंग और रिपोर्टिंग लाइन का है तो बच्चे आप ACCA करो या DipIFR करो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो जल्दी हो सकती है वो कर लो, और आंसर जल्दी होने का होगा कि आप DipIFRS करो, बिकॉज diploma in IFRS कम टाइम लेता है, ACCA ज्यादा टाइम लेता है। ACCA आपको एग्जेम्पशंस देता है बहुत सारी, ऑफ कोर्स यू नो मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया हुआ है ACCA के ऊपर जो मैं आपको ऊपर लिंक में दे रहा हूं, आप जाके उसे देखिएगा। ACCA बहुत सारी एग्जेम्पशंस देता है हमारे बीकॉम या ca students को, और वो आपको भी मिलेंगी, बट उन एग्जेम्पशंस के बावजूद बच्चे आपको 9, 6 या 7 जो भी नंबर रहेगा आफ्टर योर एग्जेम्पशंस वो आपको पेपर देने पड़ेंगे बेटे।
But diploma in IFRS के अंदर बच्चे एक ही एग्जाम होता है जो IFRS के ऊपर होता है, और अगर आप वो कर लेते हो तो ये डिप्लोमा आपको मिल जाता है, तो आप उन अकाउंटिंग और रिपोर्टिंग जॉब्स के लिए एलिजिबल हो जाते हो बेटे अप्लाई करने के लिए। तो एक क्विक पाथ है बेटे, एक इंस्टेंट रिजल्ट पाथ है, एक पेपर देना है, उसकी तैयारी करनी है और करके आगे चले जाना है। बट बच्चे अगर आपका विजन ना सिर्फ अकाउंटिंग एंड रिपोर्टिंग का नहीं है, आपका विजन और ज्यादा बिगर है in terms of doing something more than just the accounting and reporting, तो ACCA क्वालिफिकेशन आपके लिए राइट आंसर है। बिकॉज ये क्वालिफिकेशन ऑफ कोर्स IFRS को कंसिडर करती है, IFRS इंक्लूड करती है, बहुत हद तक बहुत सारा कुछ इंक्लूड करती है, बट आपको IFRS के अलावा बहुत सारी और चीजें भी बताती है और एक ग्लोबल क्वालिफिकेशन, एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन प्रोवाइड करती है, जो ना ही सिर्फ अकाउंटिंग रिपोर्टिंग में आपका डोमेन खोलते हैं, but you know you can certainly get into the field of audit, you can certainly get into the field of investment banking, you can also think about banking, you can also think about risk, you can also think about compliances, you can also think about of course the financial accounting and reporting, you can also think about various ancillary areas that are there in relation to finance, be it the financial planning and analysis, be it the management reporting, and so on and so forth. तो ACCA आपके लिए वो सारे डोर ओपन कर देता है। Diploma in IFRS primarily concentrated होता है बच्चे अकाउंटिंग और रिपोर्टिंग एरियाज के लिए। तो आपका विजन जो है बच्चे उस हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सी चीज पकड़नी है बेटे, क्योंकि आपके पास अभी कोई प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन नहीं है, तो एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन ऐड करना आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो मेरी राय ये रहेगी, and again this is my personal opinion, कि आपको जो बीकॉम स्टूडेंट्स हैं या जो C A I P C C cleared students हैं या फाइनल वाले स्टूडेंट्स हैं, उनको बच्चे बिल्कुल और बिल्कुल ACCA के बारे में सोचना चाहिए। DipIFR एक शॉर्टकट जरूर हो सकता है, बट वो आपको उतनी दूरी पे शायद नहीं ले जाएगा जितनी दूरी पे आपको ACCA ले जा सकता है क्वालिफाई करने के बाद। बात समझ में आती है? बिल्कुल आती है। अब हम आते हैं बच्चे उन बच्चों के ऊपर जो मेरे ऑलरेडी ca qualified बच्चे हैं। जो ca qualified बच्चे हैं बच्चे वो भी बहुत कंफ्यूज होते हैं और वो, वो भी ये जानना चाहते हैं कि सर हमारे लिए सही सही ऑप्शन क्या है कि अगर हमें और कुछ करना है in addition to the Indian chartered accountancy तो वो क्या होना चाहिए सर? सर वो, अ, ACCA होनी चाहिए या सर वो DipIFR होना चाहिए? सर मैं भी कंफ्यूज हूं सर, मुझे बताओ ना सर क्या, क्या राइट आंसर है सर। तो बच्चे ऐसा है, जो मैंने बीकॉम या CA IPC student के लिए बोला वो सब आपके लिए एप्लीकेबल है बच्चे, कि आपका अल्टीमेट गोल क्या है उसके हिसाब से आपको डिसीजन लेना है। बट आपके पास ना बच्चे एक, एक बहुत बड़ा एज है, वो ये कि आपके पास ना बच्चे एक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन ऑलरेडी है।
आप ऑलरेडी चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, और क्योंकि आप ऑलरेडी चार्टर्ड अकाउंटेंट हो तो क्या आपको एक एडिशनल डिग्री सिर्फ इसलिए लेनी चाहिए कि आपको एज चाहिए या ग्रोथ पाथ चाहिए and so on so forth? क्या आप उसको शॉर्टकट नहीं ले सकते in terms of doing something like diploma in IFRS, जो आपको सर्टनली एक एज प्रोवाइड कर देगा? बिकॉज ऑफ कोर्स प्रोफेशनली आपने वो सब कुछ सीख लिया है जो आपको सीखना चाहिए, वो आप सब सीख चुके हो। चाहे मैं फाइनेंशियल प्लानिंग की बात करूं, मैनेजमेंट की बात करूं, परफॉर्मेंस मैनेजमेंट की बात करूं, कॉस्टिंग की बात करूं, टैक्सेस की बात करूं, ऑडिट की बात करूं, आप वो सब सीख चुके हो। आप उन सब जॉब्स के लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो और जरूर मिलेंगे आपको, वो आप सब आप वहां पहुंच चुके हो। तो क्या मैं कुछ ऐसा कर लूं जो मुझे और जल्दी कुछ ऐसा एज दे दे जिससे मैं IFRS रिलेटेड कंपनीज में भी बिंदास होके जा सकूं और एक एज ले सकूं वहां पे जॉब करने के लिए? अगर वो सोच है बेटे आपकी, तो आपको DipIFR ले लेना चाहिए। DipIFR आपका जो IFRS का वैक्यूम है जो आपके पास नहीं है उसको भर देता है। आपके पास Diploma in IFRS आ जाता है, IFRS की वो नॉलेज आ जाती है जो आपको चाहिए, और ऑफ कोर्स बाकी सारी नॉलेज प्राइमरीली आपके पास अवेलेबल है। मैं कहीं से ये नहीं बोल रहा हूं बच्चे कि डुअल, ड्यूअल क्वालिफिकेशन आपको हेल्प नहीं करेगी। अगर आप सीए हो और आप ACCA कर लेते हो तो सर्टेनली ड्यूअल क्वालिफिकेशन आपको एक सही मायने में डिफरेंट एज या डिफरेंट पेडिग्री देती है, बिल्कुल देती है। बट कुछ बच्चे शॉर्टकट लेना चाहते हैं, हर बच्चा उतना पैसा नहीं इन्वेस्ट कर सकता है बिकॉज ACCA में पैसा DipIFR के मुकाबले ज्यादा खर्च होता है। आपको चार एग्जाम देने होते हैं बच्चे, एग्जाम्पशंस भी होंगी, एग्जाम्पशन फीस भी होगी and so on so forth. And again अगर आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक भी आपको दे रहा हूं because FinTram really provides very very good scholarships to the CA qualified students. आप उसको भी देख सकते हो and of course you can reach out to us. But अगर मैं दिल से दिल की बात करूं इन टर्म्स ऑफ कि आपके लिए शॉर्टकट क्या है एक एज पाने का, तो DipIFRS सर्टेनली एक शॉर्टकट है बेटे उस चीज को कवर कर लेने का। ड्यूअल क्वालिफिकेशन बिल्कुल बेटर है, नो डाउट। अगर आप लेते हो तो आपको सर्टेनली एक different different level of pedigree देगा। बट हर बच्चा जो शॉर्ट, जो लॉन्ग कट नहीं लेना चाहता है या जो ऑफ कोर्स उस तरह से डायरेक्शनली उतना लॉन्ग टर्म नहीं सोच रहा है, वो एक अगर शॉर्टकट ले लेता है और ये क्वालिफिकेशन, ये डिप्लोमा अपने में ऐड कर लेता है विच इज DipIFRS, तो वो भी बहुत स्ट्रांगली, बहुत स्विफ्टली और बहुत स्मार्टली एंड बहुत क्विकली ग्रो कर सकता है। एमएनसीज में फटाफट से अप्लाई कर सकता है और फटाफट से जॉब भी पा सकता है।
एक जो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं या बहुत सारे बच्चे पूछते हैं हमसे क्वेश्चन, वो ये भी है कि सर Diploma in IFRS में जो ifrs पढ़ाया जाता है और ACCA के स्ट्रेटेजिक बिजनेस रिपोर्टिंग में जो ifr पढ़ाया जाता, ifrs पढ़ाया जाता है, क्या वो सेम है? मैं आपको ये बता सकता हूँ बच्चे, मैं दोनों पढ़ाता हूँ तो आपको बता सकता हूँ वो ऑलमोस्ट सेम है। स्ट्रेटेजिक बिजनेस रिपोर्टिंग में थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ाते हैं हम लोग, कुछ और चीज़ें भी डालते हैं। ifrs में हम कॉन्सेंट्रेटेड उन्हीं स्पेसिफिक ifrs के ऊपर होते हैं जो सिलेबस में हैं। बहुत ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, I can say 90% of the content is the same, but SBR में थोड़ा ज़्यादा पढ़ाया जाता है, DipIFR में थोड़ा सा कम पढ़ाया जाता है। बट इफेक्टिवली DipIFR सारे इंपॉर्टेंट ifrs को कवर कर लेता है। मैंने Diploma in IFRS के ऊपर एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया हुआ है जहां मैंने सारी डिटेल दी है, इसकी करिकुलम की, इसकी फीस की, इसकी एलिजिबिलिटी की, इसके पेपर के बारे में भी डिस्कस किया है। अगर आप उसको देखना चाहते हो तो मैं उसका <laughs> लिंक भी प्रोवाइड कर रहा हूं। देखो कितने सारे लिंक दे रहा हूं, तो उसका लिंक भी प्रोवाइड कर रहा हूं, आप उसको भी जाके देखो। And I am sure that would remove hell lot of your doubts in terms of whatsoever you may have in your mind. अगर बच्चे कोई और भी डाउट हो आपका ACCA से रिलेटेड या DipIFR से रिलेटेड, हम दोनों पढ़ाते हैं, हम दोनों का रजिस्ट्रेशन प्रोवाइड करते हैं, हम दोनों पे स्कॉलरशिप भी देते हैं, तो you can certainly reach out to us at fintram dot com. मैं डिटेल्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप हम तक पहुंचिए और हमसे पूछिए, हम आपकी हर क्वेरी रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। और कोई क्वेश्चन बच्चे अगर मेरा अनआंसर्ड रह गया है इन रिलेशन टू ACCA और DipIFR, तो कमेंट बॉक्स में लिखो, हम फटाफट से आंसर करने की कोशिश करेंगे ताकि आपको हम सारे आंसर दे सकें। I hope this video was helpful to you in terms of taking the right decision. And of course अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर जरूर और जरूर देनी है, बिकॉज लाइक ही तो है बेटे जो हमें मोटिवेट करती है। तो लाइक जरूर दो and of course share it with all of your BCom and CA friends so that they can also take the right decision. This is what I wanted to cover in this video. I'll see you again in the next one. Till then, this is Pankaj Dhingra signing off.